एक जनवरी नए साल के दिन खाना है आपको तीन चीज़। दोस्तों, नया साल आने में बस कुछ ही दूर है। हमें एक नए सुबह के साथ नए कल की शुरुआत करनी चाहिए। नए साल पर अगर आप ये काम करें तो दुनिया की कोई ताकत आपके भविष्य पर ग्रहण नहीं लगा सकती। अगर आप चाहते हैं पूरी ज़िंदगी भर आपका साल अच्छा से गुजरे तो आपको नए साल के दिन, एक जनवरी नए साल के दिन ये काम ज़रूर कर लेना चाहिए। साथ ही बता दें कि अगर आप ये तीन चीज़ खा लेते हैं एक जनवरी नए साल के दिन तो पूरे साल माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। बताना चाहूँगा कि 2023 आपके लिए बहुत ही बेहतर जाएगा और पुराने कल को भुला करके नए कल की अच्छी शुरुआत करते हैं तो बिल्कुल ही माँ लक्ष्मी कृपा प्राप्त होगी और आपके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। 2023 में ऐसे कौन से यानी कि चीज़ है जो आपको खा लेनी चाहिए ताकि पूरे वर्ष हमारे घर में धन का भंडार भरा रहे। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा, हमारे चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। देखिए दोस्तों, बहुत सारी ऐसी सामग्री होती है जिसे हम नए साल के दिन लेकर आते हैं बाजारों से और उन्हें बनाते हैं और खाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि ये जो हम तीन चीज़ बताने जा रहे हैं, अगर आप इन्हें खा लेते हैं तो पूरे घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपका नया साल भी बहुत शुभ जाएगा। साथ ही कुछ विशेष चीज़ें भी खरीद कर लेकर आए नए साल के दिन, ताकि जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती रहे, माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होती रहे, जिससे आपको स्वयं को भी बदलते हुए देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ विशेष सामग्री के बारे में बताऊँगा जिन्हें आपको खरीद कर लानी है और कुछ ऐसी चीज़ के बारे में बताऊँगा जिन्हें एक जनवरी नए साल के दिन जरूर खा लेनी चाहिए। दोस्तों, बता दें कि जैसे कि नए साल के दिन को शुभ बनाने के लिए धन वैभव और सुख शांति की प्राप्ति बनाने के लिए आप नए साल के दिन बहुत सारी चीज़ें खरीद कर लेते लेकर आते हैं। जैसे कि अगर आप नए साल के दिन माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, उन्हें खुश करना चाहते हैं तो झाड़ू लेकर आए, माता लक्ष्मी की फोटो तस्वीर लेकर आए, गणेश भगवान और माता लक्ष्मी जी की आप चांदी का सिक्का लेकर आए। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे लोग पीतल, सोना, चांदी भी खरीदते हैं, लेकिन बता दें कि ये चीज़ें बहुत शुभ मानी जाती है। लेकिन अगर आप धन दौलत में वृद्धि चाहते हैं, पूरे साल को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आपको ये कुछ विशेष चीज़ें जरूर खा लेनी चाहिए। हमारे बड़े बुजुर्गों ने भी कहा है कि अगर सुबह की शुरुआत बेहतर जाती है तो पूरा साल बेहतर जाता है। इसलिए नए साल के पहले दिन एक जनवरी के दिन खाना है आपको ये चीज़ें। दोस्तों, अगर आप नए साल के दिन अगर लहसुन प्याज खाते हैं तो इससे आपके घर में धन कभी नहीं आएगा। इसलिए लहसुन प्याज, मटन, मांस, मदिरा का सेवन बिल्कुल त्याग दें। नए साल के दिन आपको बिना लहसुन प्याज से बनी सब्ज़ियाँ ज़रूर खा लेनी चाहिए, इससे विशेष लाभ होता है। जैसे कि नए साल के दिन आपको कद्दू यानी कि नहीं खाना, जैसे कि आपको कुम्हड़ा नहीं खाना है। कुम्हड़े के साथ साथ आपको कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं खानी चाहिए, जैसे कि पत्ता गोभी भी नहीं खानी चाहिए। लेकिन नए साल के दिन आप खीर बनाकर ज़रूर खा लें। खीर बनाकर नए साल के दिन खाने से माता लक्ष्मी कृपा पूरे साल बनी रहती है। खीर में अगर दो लौंग, दो इलायची डाल दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। भगवान श्री कृष्ण जी भी कहते हैं कि नए साल के दिन अगर आप खीर बना के खा लेते हैं तो लाभ होता है। भगवान श्री कृष्ण जी के अनुसार अगर आप नए साल के दिन ये चीज़ें खाते हैं तो घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी जी के अनुसार अगर नए साल के दिन बेहतर, शुभ और अच्छा बनाना चाहते हैं ताकि पूरा साल बेहतर हो तो नए साल के दिन आप गुड़, घी और तिल से बने लड्डू ज़रूर खा लें। गुड़, घी और तिल से बने लड्डू अगर खाते हैं तो माता लक्ष्मी जी की कृपा पूरे साल बनी रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, नए साल के दिन आप लाल वाला अंगूर मिल जाए तो ज़रूर खा लेना। एक जनवरी नए साल के दिन लाल अंगूर मिल जाए या फिर आपको लाल वाला नहीं है तो हरा वाला अंगूर ही मिल जाए, ज़रूर इसका सेवन कर लें, इससे घर में सुख समृद्धि रहती है। अगर आपको सीताफल मिल जाए तो सीताफल भी ज़रूर नए साल के दिन खा लेना, लेकिन नाशपाती भूल कर भी मत खाना। नए साल को शुभ बनाने के लिए नाशपाती का सेवन बिल्कुल ना करना। नाशपाती के सेवन करने से गरीबी और दरिद्रता आती है, घर में दुख और चिंताएँ बढ़ने लगती है, लड़ाई झगड़े क्लेश होने लगते हैं, इसलिए नए साल के दिन आप नाशपाती ना खाएँ, लेकिन सीताफल ज़रूर खा लें, अंगूर खा लें, सेब खा लें, केला खा लें और अनार भी चाहें तो खा सकते हैं, इससे माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों, नए साल के दिन आप कट्टू का आटा यानी कि सिंघाड़े का आटा ज़रूर खा लें, इसकी रोटियां बनाकर ज़रूर खा लें। साथ ही साथ आप साबूदाने की खिचड़ी बनाकर खा लें, इससे भी बहुत शुभ माना जाता है, पूरा साल बेहतर जाता है। लेकिन आप खीर बना के ज़रूर खा लें और गुड़, तिल और घी से बने लड्डू का सेवन ज़रूर कर लें। और अगर आपको नए साल के दिन शकरकंद मिल जाए तो सोने पे सुहागा, यानी कि फिर तो कहना ही क्या है, माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसेगी और धन वैभव की कृपा बरसती चली जाएगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। तो एक जनवरी नए साल के दिन खाना है आपको ये चीज़ें, इससे घर में सुख समृद्धि का वास होता है, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है और पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहते हैं, कभी भी धन की कमी नहीं होती है, जीवन में लाभ ही लाभ होता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और दोस्तों को भी इसे शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।